है कि परिख्शा प्रारंभी परिक्षा उनके संदर में हम लोग समझने की उकूशिस करेंगे त्क है और आप लोग जो भी decis expert एमान के चलना हों सब के सबको ठीक है स्बसे पहले भीपेशी के लिए सबसे पहले आपको 對啊 होती है जो कि one मार्क के परिच्छा होते हैं मतलब चार उसमें और चलन होता है ठीक है कितने option दिए गए थे चार option दिए गए थे उससे पहले जादा option होते थे लेकिन मुझे मान के यह चलना से चार option दाते जिसमें से एक option क्या होता आपका सही है ठीक है चाहिए आप offline पर होएं पर online करवाओ ठीक है वो क्या करते सालों पर क्या करते ने prelims की तैयारी तो करवाते लेकिन मेंस नहीं करते लेकिन मेरा मानना है जिस दिन आप prelims की तैयारी करना शुरू करोगे उसी दिन से आपको मेंस की भी तैयारी करनी चाहिए अगर आप ऐसा तुकर विचाम में कोई भी चूंब सकते हों जो वो भी आपका कितना होता सौन मुआ का होता है एक जो होता हिंदी का महतर पूर्ण है क्योंकि हिंदी के एग्जाम में आप अगर पास होते तभी आपकी अन्य कॉपी भी मेंस की जाँच की जाती है ठीक है जैसे आपने हिंदी के एक्जाम में पास कर लिया तो आपके आगे की कॉपी जाँच होगी अगर आपने हिंदी के एक्जाम में ही अगर आप खेल हो गया तो आगे की कॉपी आपकी जाँ प्रिलिम्स से है थाकि यह प्रिलिम्स के परिक्षा के दोरान ही आपकी एच्छिक भी से जो ऑप्षिनल जो होता है वो सो नंबर का जो होता उसकी तैयारी हो जाए ठीक है इसमें बहुत कम मार्क्स लाना होता है इसमें निगेटिम मार्किंग नहीं होता है ठीक है अब यह न शो भी इस नंबर के अधार पर जो मेरिट बनड़ा अगर इसमें से 55% नंबर भी अपलाते है तो अब अच्छे पद पर चैनित हो जाते हैं ठीक है अब आते हैं हम लोगों देखें पाथे करम क्या है अब बात के प्रारंभीक परिच्छा का पाथे करम की बात करेंगे तो भ विवस्ता बिग्ज्ञान इनका भी वेटेश थीस नमबर का होता है ठीक है तर्क सकती की बात करेंगे तो फिक्स रहा था दस नमबर का तो मैंने इन इन subject का number लिखने के पीछा मेरा यह region है तो आप यहां पर देखोगे 30, 30, 60, 30, 90 और 20 यहां पर क्या 20 भी आकर मान कर चला हूँ तो 110 और यहां पर गनीत की बात करेंगे 10 number तो यह subject आपके देते है 120 number यह जो subject आप देख रहे हो 45 subject है यह आपको 120 number देते बागी राजबेवस्था मतलब quality हो गया भुगोल अर्थ वेबस्था यह सब 10-10 number के आपके आते है ठीक है तो आपको जो mainly जो focus करना है prelims के लिए इन subject पे focus करना जिनका weightage अधीक होता है रनिती की बात करेंगे तो जो नए बच्चे जो है ठीक है बिगनर है वो बिलकुल सुरू से शुरूत करेंगे ठीक है शुरूत करेंगे बिलकुल सुरू से basic से पढ़ना सुरू करेंगे उसके बाद जो basic से जोभी chapter पढ़ेंगे जैसे अगर मालीज़ी कोई basic से पढ़ना सुरू करा रहा या पी कोई extender किताब पर रहा तो जो भी चीज आप basic से खतम करें उसके later आप mcqo भी साथ में क से शुरू किया समझेगा बैसिक चीजों को बोर मत हुएगा बोर हुएगा तो बोलेगा मैं बंद कर दूँगा ठीक है जैसे माली जा आपने एक चेप्टर पर 1857 की करांती तो वहां पर आपको तीन चीज करनी है जैसे 1857 की करांती आपने किसी भी किताब से गर पढ़ लिया तो वहां पर आपको पहले तो आपने पढ़ा प्रोली उसके बार आपको दो काम और भी करना 1857 की करांती से P by Q पे जाना आप बोलोगों सर P by Q का मतलब क्या तक previous year question तक previous year question 1857 का mains में भी पुछा जा चुका है prelims में भी पुछा जा चुका है तो mains के लिए आपको क्या करना जितने dimension बने है 1857 के करांती का उसको आपको प्रेक्टिस करना है और ये question जो भी question BPSC के mains में आते है that means where P by Q में अगर आ रहा है BPSC के mains में तो वह repeat होगा तो वह ऐसे topic आपको notes भी बनाना है ठीक है मेरे दोर आपको topic provide करवा दिया जाएगा उसको आपको क्या करना notes बना ले कि अभी अपने 1857 की किताब से पढ़ लिया कल हम उसका प्रिम्स का question करेंगे परसुस का मेंस का question करेंगे नहीं आपका topics होने का मतलब क्या होना चाहिए पहले आप पर होगे कहीं से उसका पीवाई क्यों लगा होगे प्रिलिम्स और मेंस का दोनों का साथ में आप उस topic का अ कि बात करेंगे तो हम ज्यादा पीछे नहीं चलेंगे हम तीन साल का comparison करके मैं चलना हूँ ठीक है मैं मान के चलना हूँ तीन साल का comparison करके मैं चलना हूँ तो भारतिये इतिहास की बात करेंगे इसमें प्राचीन भारत, मध्यकालिंग भारत, आधुनिक भारत, modern history, innocent history और medieval की की बात करेंगे तो 67 में 27% ते, 68 में 25 ते, 69 में total 29% पुछे गया थे, भारत भारतिये भारत बात के total 18% पुछे गया थे, ठीक है इसमें कुछ बिहार भी आपका क्या होगा include होगा, ठीक है, अब यहां पे देखेंगे भारतिय अथ्विवस्था की बात के 13% पुछे गया थ पुछे गया थे, ठीक है, अर्शास की बात करेंगे 13% पुछे गया थे, शमाने बिज्ञान सकर देखेंगे 69 BPSC में तब 22% ते, 69 BPSC में थोड़ा फिर आपको देखने को मिला है कि कुछ से पहले आप देख रहे 30-30-30% पुछे गया थे, ठीक है, और यहां पे थोड़ा क या एक कम कर दिया गया, ठीक है, बिहार विशे से बात करेंगे, तो हमेशा है आप 25% की आसपास पुछे जा रहे थे, लेकिन अभी आप देखो गे तेहां पर प्रसं का दो बार से कम परसंद आपको देखने को मिला है, बिहार राज्य विशे से, लेकिन समय समाई की बात क पुछ लिया था, ठीक है, और गनीत की बात करेंगे, तो गनीत में में इनली आपका mathematics से question पुछे जाते है, लेकिन कभी-कभी reasoning का भी प्रसंद आपको देखने को मिलते है, ठीक है, लेकिन वह भी reasoning जो होता है, mathematical based ही होता है, वो हमेशा 10 number की पुछे जाते है, यह आपका prelims क इसी परकार से आपको subject को अपने पास रखना है इसमें changing होने का संभाब ना होता है कभी 24 नंबर उपर चला जागा दो चार नंबर नीचे चला जागा लेकिन इसी के आज पास पूछा जाता 69 में थोड़ा बहुत अधिक तब्दिली देखने को मिली थी लेकिन पहले उससे ज मन में आपको संभून जनकारी होनी चाहिए से क्या पढ़ना है में नहीं पढ़ना है ठीक है और दूसरी बात आपको जो भी पढ़ना है ऐसे नहीं कि कुछ भी पढ़ लेना आपका एक स्रीज होना चाहिए समको किस परकार से पढ़ाई करनी कहां पे हमको वेटेज करना है ठीक है जैसे किसने मैंने बोला से history की बात करें कि modern history बहुत important रोलादा करता है reason क्या है सबको prelims में भी 20 number के आसवास चूच रहा है अब BPC mains में 114 number के आसवास का इतिहास होता है जिसमें modern history का बहुत बार weightage होता है ठीक है तो आपको सुरू में ऐसे subject को tackle करना है ज़्यादा business ध्यान देना है किसे आपको prelims और mains के लिए अलग-अलग ना सुचना पर आपका साथ-साथ में preparation होता रहा है burden भी आपको नहीं लगए से हमको mains भी करना prelims भी करना है और prelims के साथ-साथ आपका mains भी clear होते रहे हमारी जो batch जो आई है super 30 के नाम से उसमें भी हमने इसी तरीके से डिजाइन किया से prelims और mains को हम साथ लेकर चल ले है ठीक है साथ में MC क्यू भी हम साथ में लेकर चल ले है बच्चे को बिर्कुल भी उस batch में जाने वाला बोलोगे sir कैसे तो अभी अगर माल लीजिए बीपेसी का एक्जाम कभ होगा ठीक है नॉंबर के आसपा 71 70 वीपेसी का एक्जाम होगा ठीक है तो नॉंबर में भी दो महिना क्या प्रॉक्स है अभी समय उसके बाद अभी माल लीजिए एक साल और कंटिनीव कीजिए नेक्स नॉंबर में अगर आप जाते हो ठीक है और इंटर्विव मेंस बगरा सब लगाओ आखे अफ्रोक्स आपको देखेंगे तो नॉ महिना मान के चलता हो नॉ महिना के अंदर में आपको क्या करना है complete स्लेवस को कबर करना है ठीक है इसमें prelims और mens included होगा अब बागी का जो छे महिना का जो समय बस था उसमें आप क्या करूँगे प्रॉपर ठीक है दो से तीन बार आपको क्या कर रिवीजन करना अब बोलो सर्व स्लेबस को खतम करने में 9 महीना बिल्कुल स्लेबस को खतम करने में 9 महीना आपको लगेगा लेकिन जो चीज आपको पढ़ा हुआ है ना उसको रिविजन करने में अलग से वक्त नहीं मिलेगा आपको पढ़ाई के साथ-साथ ही आपको रिवीजन भी जारी रखना परेगा जैसे इसका सबसे अच्छा तरीका यह से सबता है कि पांच ही दिन आप सिलेवर्स को खतम करने पर रखिए अज सटे डे और संडे को क्या किजिए अब रिवीजन के ही मिलेगा क्योंकि बहुत सारे लोगों का अंतिम अंतिम तर्स लेवर्स ही खतम होते रहता है बहुत सारे कोचिंग इंसिट्ट ने अभी तक भी सिलेवर्स नहीं खतम किया है हम जो 70 बीपेसी को परहा रहा रहे थे हमने तीन से चार वर करेंट अफेस कर बादिया मतलब र अगर आपके साथ लगेंगे तो आपकी तי कभी वीबाधा नहीं आएगी ठीक है तो यह हो गया और आप देखो कि सबसे पहले आपको सबजेट को क्या करना है सब्समें जी कए इंडिया में जीतना भी एंगोता है ना कि सबसे आसान अगर किसने पीसी होता है था ठीक है दूसरे UPPCS में आप चले जाए यह 5-6 पर आपको देने होंगे ठीक है ना दूसरे UPPCS में जाए और भी सरकारद है राजस्थन PCS में जाए और भी सरकारद है लेकि BPSC बहुत ही बढ़िए तरीके से और बहुत ही मतलब साफ सुत्रा बोड है ठीक है अगर दूसरे मतल होता है करेंट अफेस की जो प्रसन जो आपको देखने को मिलेंगे जिसमें दो तरह के करेंट अफेस हो सकते हैं कि इंटरनेशनल इजलेशन हो सकता है अभी जो परत्मान समंधी जो होगा इंटरनेशनल नेशनल बिहार वो भी आपको इसी में देखने को मिलेग अग तिसर जो होता, वहके 72 नमबर के पूछे जाते हैं, यह 36 नमबर के दो प्रस्ण आपको यहां पे होते हैं, ठीक है, अब इस पेपर में लोगों का नमबर बहुत ज़ाड़ा उठता है, रीजन क्या है, जिए डी आई बहुत आसान सेगमेंट होता है, जिए 72 में 72 सब लोग लिख देते हैं कि दिक्कत लोगों को कहांपे होता है नब्र की साइन्स, एक बुछा जा रहा है, जोग्राफिक पुछा जा रहा है, यह सब्जेट क्या करना लोगों का नंबर को कम कर देता है, इसलिए किसी को अप देखेंगे, इसमें नंबर रहेगा 170, 175, और इस दुसरा खंड में भी चार निव एक चुनना है। तिसरा खंड में मतलब रहेंगे नहीं चार निवन्द रहेंगे जो कि बिहार के विशेश्टो का जो रहता बिहार से समंधिर होता है ठीक है जैसे बोल देगा से बादो धोबी के कुकूर ना घर के ना घाट के चले ना आवेता अगना तेर ठीक है इस तरह के प्रसंद तो नंबर ठीक ठाक दे देगा क्योंकि आप पिछले वाला इंटर्वी में पहुंचे तो आपकी टेस्ट हो गई वहाँ पर देखा जाता है सबकी इंप्रेशन कैसी है प्रसंद के तोर पे मतलब चीजों को चलाने के पच्छदर हो की नहीं मतलब चीजों का आप डील कर सकते हो की नहीं उस तरह के आपसे कंडिशनल चीज़े आपको आपसे उहाँ पर पूछी जाएगी ठीक है लेकिन यहाँ पर ठीक है 90 नंबर के आसस मिल जाता है एप्रॉ है ठीक है तो offline online दोनों हमारे आप लेबल यह रहेगा आपका मेंस का ठीक है आप बात के मेंस का तैयारी हम लोग कैसे करें बोलेंगे जनरली लोगों का यही कोश्चन हो का सर हमने तो कभी मेंस का तैयारी किया ही नहीं मुझे आता ही नहीं है तो देखिए मेंस के तैयरे हम में में लिखना आपको शुरू में टॉपिक लिखना थीक है अभी जो हमारे यहां जो बच्चे जो जो जुए किया है मेंटर्सी प्रोग्राम को देखी यह भी 18 बच्चे ने कल तक जुएं किया था थीक है जो अमारा सुपर सुपर थैटी बैज जो चल रहा है तो हमने सब क कि पॉलेंगा 257 की संधर में लिखे से भारत के संदर में 1857 की किनान्ति किस परकाश से महत्मून अस्तान रखती है लेकिन वही मेंच का कॉपी बनाएंगे तो बोलेंग उसका अलोचना करो ठीक है उसमें मतलब धारमी कार्णों का उलेक करें इन सारे चीज़ों को बनाएंगे तो हमें डाइमेंजन जब बनेंगे तोहां पर कॉपी को थोड़ा फ्रेम बगरा करना परता है तो आप लास में जाके शीखूँगा अभी क्या करना है निस आपको टॉपिक समझ लेना है तोपिक में पूछा क्या जा रहा है टॉपिक पर आपको ल करने हैं सारे को आपको क्या करना नोर्ट भी बनाना ठीक है और यह हमारे द्वारे करवाएं जा रहे हैं एक आरत तारीक से जो बैच जो आ रहा है पीबाई क्यू का जो कि से मेंटी फॉस्स बीपेसी के बच्चों के लिए ही रहेगी वह सबसे पहले पीबाई क्यू कर और यही बात मतलब उसके बात उसके बाद जब पीबाई क्यू जवाब कर लोगा नो ताब को अभर लिखने का थोड़ा बहुत आइडिया हो जाओगे यह नहीं को आप प्रो हो जाओगे ठीक है लेकिन हाँ आपको लिखने आ जाएगा तो कॉपी पर हमको लिखना कैसे है आपको आडिया हो जाएगा सो क्या लिखेंगे तुम को नमबर मिलेगा और कहां पर आपकी नमबर कट सकती है मतलब wrest on आपको आपको मुझे रों जाएगा थि होगा cover होगा 70% चीज cover करने के लिए BPSC में कम से कम 71 की बात करा रहा हूं 6 महिना का समय चाहिए अब यहां पर 6 महिना का समय दे दिये आगे चलके बचा मेरे पास 9 महिना के लिए कि मैं 18-14 में 15 महिना का ही मान के चलना हूँ यह 9 महिना में न थीक है इस 9 महिने को अमने 3-3 प्लस 3 इस 3 प्लस 3 में आपका तीन बार आपका क्या होगा मेंस का रिविजन होगा ठीक है मतलब तीन स्रीज में लेकर चलूगा पहले आपका PYQ करवाँगा फिर आपको प स्रीज में 15 महिना时 16 महिना तब याकि संपुर्ण मतलब क्या होगी स्लेवस्ट कम्प्लीट होगी ठीक है। लेकिं ध्यान में रखिए। किसी का भी statement quote कर रहे हो। तो गलत मढ suis kore कीजिए। ठीक है। मांचेत्र का पर juni:" मांचेत्र का पर यूग क्या हूँ, वहाँठ्र का map कीजिता हृ। पंडामेंटल राइट किवारे में परिक्षन कीजिए तो कुछ फंडामेंटल राइट है जैंकि बस नाम मत्रकार दिया गया के अरृउंशाइद किया सकता होगी आप परासन की बात के लिएक्षन पर कुछ लोग लीख रहे डिए reglai कुछ नपाल का कर जज्जमेंट आया तो उसको कोट कर दीजे कुछ करेंट का अभी संदर्व है तो उनको उनसे जोर दीजे कुछ डाटा को लिखना सिखिए तो यह सारे चीजों करके ठीक है हाँ यह बहुत इंपोर्टेंट ध्यान में यह रखा जाता है अगर किसी लिखा था UCC के उपर कोश्चन था ठीक है यह UCC के कोश्चन था भार्टी सविधान में वर्नित समान नागरिक सहिंता को अधिनियम करने किया सकता है इस समन्द में ध्यान रखना है कौन सा चुनोतिया विदमान है ठीक है सारा कुछ सब कुछ लिखा हुआ तो कोई दिक्क नहीं था फिर मैंने इनको मार धाई नंबर दिया साथ नंबर में एक नंबर इनको और मिल सकता था रीजन क्या था से रीजन यहां पर यह था से इन्होंने अभी करेंट में जो मुद्धे जो चल लेकर इस पर प्रसें बात्मान में जो हुई संदर्व हुई है उनकी जरूर करना चाहिए चार से पांच लाइन भी अगर यह और लिख देते हैं इनको एक नंबर और मिल सकता था इक्जामेनर यह देखता है सब जिस बच्चे को हम चुन रहे हो बच्चा रटकर आया वह अभी कि करेंट महल से मतलब क्या अपडेट भी है ठीक है इस चीज को कि बहुत ध्यान में रखा जाता है तो व zerогan को हमेसा क्ए करेंट के चीजों से जोरना सिखिए इस में बन सकते आप जब्रेंब्रश्ति नहीं बन सकते तो उहाँ जरूर जोरना चाहिए ठीक है निबंद के बारे मैं अभी business नहीं बताऊंगा निबंद आप लोग जब निबंद में maturity बहुत चाहिए ठीक है निबंद का कोई आपको तरीका नहीं बता सकता है ठीक है निबंद जो होता है निबंद मतलब जिसमें किसी परकार का बंधन नहों ठीक है आपके अंदर खुद maturity पुरानी कहानी पढ़नी चाहिए साइरी हो गया लोकोक्ति मुहाबरा हो गया विद्वान हो गया विद्वान के statement रिस हो है को टीबी का अच्छा series आपको देखना चाहिए ठीक है दो चार किताबे है मैं बताऊंगा किताबे सज़ेस्ट करूंगा किताबे पढ़ना ठीक है हमारी जो बैज जो अभी आने वाली है मतलब आही गई है कल से हम लोग प्रिलिम्स की शुरुआत कर देंगे वह सुपर ठटी के नाम से बैच रहेगी ठीक है सुपर ठटी क्यों रहेगा आप उसमें बात बात करेंगे तो आखरी आखरी तक उसमें जैसे हमारा जो 70 का वैस था उसमें 1500 बच्चों का एडविशन था मतलब 3300 बच्चों का पांच वैस था ठीक है टोटल तो आप उहां पर देखो को तो इसमें भी काफी बच्चे एडविशन लेंगे लेकिन मैं उसमें से क्या करूंगा जब क्लासे जब चलने लगेगी रनिंग करने मैं उस विरवान के हो चिकने पाक तो उनके जो चिकने पाक उनका लक्षन जोगा खुद बाख दिखने लगेंगे जो क्लास में अपडेट रहेंगे जो मैंस लिखते रहेंगे उनको प्रस्टनली मेरा एही उदेस रहेगा मैं 30 में से 30 का रिजल्ट कर वाऊं ठीक है यह रहेगा आप देखोंगे दूसरे mentorship हमारे mentorship में क्या अंतर है टेलिग्राम पर बहुत जगा पर आपको mentorship आपको देखने हो कमी लगा देखे मैं अंतर दिखा देता हूं सबसे पहली बात वह आप से connect नहीं रहेंगे ठीक है आप गुरूप में जूर गया है आप गुरूप के रूल से तो उसको फॉलो कीजिए गुरूप में जो नियम दिया गया चीजे दियागा आप उनको फॉलो कीजिए उसके बार आपको उसे कोई मतलब नहीं है ठीक है हां कभी फोन करेंगे तो डिखें लेकिन हमारे हैं प्रसनली ध्यान दखा जाएगा आपको प्रसनली कॉल करकर के दूसरी बात, prelims की तयारी कहीं पर भी नहीं करवा था, mentorship का मतलब भी mains होता है, ठीक है, वो क्या करेंगा, mains की तयारी करवाएंगा, mains की guide करवाएंगा, लेकिन हमारे हैं, prelims की तयारी करवाई जाएगी, और prelims की तयारी भी इसी mode पर होगी, एक-एक line आपको बताया जाएगा और साथ में यहाँ पर जैसे अभी आप देख रहे हो, स्क्रीन पर आप देख रहे हो, यहाँ पर क्या देख रहे हो, क्लास में अगर आप बोलो गो तो आपकी आवाज मेरे तकास आजाएगी, तो यह एक अच्छा चीज़ यहाँ पर टेलीग्राम का यह है, तो live classes में, online प में शुरू होगा, सालों घर आपका में शुरू होगा, कहीं भी आप mentor से program करवाओगे, तो वो एक दिन टेस्ट लेते हैं, ठीक है, उनका test क्या होगा, one day होता है, एक दिन टेस्ट में आपको 5-6 question हो देंगे, 4-5 question हो देते हैं, जिसमें 2-3 चोटे होंगे, अब 2 मतलब ठीक, एक सब्टक के बाद आपको copy check करके देंगे, लेकिन हम वो नहीं करते हैं, ठीक है, हमारे हैं प्रति दिन लिखें, and next day हो के आपका copy check की दे, क्योंकि मेरा मानना है, क्या होना चाहिए, एक अभ्यास का चीज है, और अभ्यास मतलब प्रति दिन होना चाहिए, भला ही, एक दिन आप 10 questions लिख लो, आप 7 दिन बैठे रहो तो वो सही तरीका नहीं है, प्रति दिन होना चाहिए, एके question को लिखे, प्रति दिन लिखे, दो ही question लिखे, प्रति दिन लिखे, लेकिर प्रति दिन copy check होना चाहिए, यह हमारे हैं अच्छी चीजे रहेगी, साफी copy प्रत प्रति आप 9, प्रति दिन लिखे, यह हमारे हैं। आपको complete लच्मिकान, complete spectrum मेरे ही द्वारा करा जाएगा, सबसे अच्छी बात क्या रहेगा, हमारे हैं आपको एक दम चिंता मुठ्थ हो जाना, burden से फिरी हो जाना, आपके उपर किसी परकार का कोई भी pressure नहीं रहेगा, मेरी responsibility की सापकी syllabus को किस फरकार से खत्तम करना, बस आपसे यह ही नरोत रहेगा, आपको main sensor writing के लिए कम से कम 2 घंटा प्रती दिन, ठीक है, 2 घंटा प्रती दिन आप prelims के लिए 3 घंटा प्रती दिन निकालना है, ठीक है, जो working है, शुरू में 4 घंटा निकाले, जो non working है, वो 5-6 घंटा निकाले, ठीक है, शुरू आती दिनों में, इतना आप निकाले कम से कम 6 बहीं न, देखे, changing अपने आप होता है, अब BPS exam मैं अभी भी कह रहा हूँ, ठीक है, simplest exam होता है, जितना भी PCS है न, उसमें सबसे असान होता है, ठीक है, ध्यान में रखना है, तो इसको मान के छोड़ दिजा, बहुत सारे copy आपको देखाऊंगा, आप बोले कि सर, इतना खराब लिखा, तिर भी इसका selection हो गया, ब मैं कह रहा हूँ, अभी 70 BPSC मी कहा रहा है न, एक 1000 vacancy आने वाला, अच्छा कहा आजाए, लेकिन मुझे लगता है, 700 से 800 vacancy, 70, 800 के 800 vacancy रहेगी, 70, 27 BPSC में, 71 BPSC रहेगी, 1000 से 1200 vacancy रहेगी, ठीक है, 71 में अधिक रहेगी, 70 में कम रहेगी, ठीक है, मुझे लगता है, 800 के 800 रह तो बहुत अच्छा अपर्चुनिटी है इसमें लग जाए अभी से ठीक है जो प्रोग्राम जो आपको बताया गया है उसको फॉलो किजिए काफी कम फी रखा गया 18 महीने के आसफा स्कॉर्स है ठीक है मात इसके सोलो से 99 रुपया में इस प्रोग्राम को ठीक है आप इसको ज कोश्चन है उस कोश्चन पर क्या करेंगे हम लोग मतलब क्या करेंगे बात करेंगे